Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं active passive voice, the passive voice. तो वॉइस जो है ना वो दो तरीके की होती हैं, एक होती है Active Voice और एक होती है Passive Voice. ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले Active Voice क्या होता है? मोहन बीट्स राम, मतलब अगर आप किसी को बोल रहे हैं कि जो है मोहन ने राम को मारा, फिर उसको अगर आप लोग पैसिव फॉर्म में बोलेंगे ना तो आप बोलेंगे Ram is beaten by Mohan, यानी कि कुछ उल्टा पुल्टा हो गया। क्या हुआ है ये भी आगे देखेंगे। जैसे कि ही रीड्स अ बुक, वो किताब पढ़ता है, अब book is read by him, मतलब इसमें क्या था, राम बीट्स मोहन, और हमने जो पैसिव में था वो राम को आगे कर दिया और मोहन को लास्ट में कर दिया। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट चेंज कर देते हैं। सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, ये भी हम देखेंगे। तो Active Voice में क्या होता है कि सब्जेक्ट स्वयं कुछ काम कर रहा होता है। Active Voice में ना सब्जेक्ट जो होता है वो खुद कुछ काम कर रहा होता है। यहाँ पे देखो मोहन बीट्स राम, मोहन यहाँ पर सब्जेक्ट था, मोहन ने राम को मारा, तो यानी कि मोहन खुद ही कुछ काम कर रहा है। ठीक है, तो मोहन यानी कि सब्जेक्ट की प्रधानता है, यानी कि सब्जेक्ट ही इसमें इंपॉर्टेंट है। पैसिव में ऑब्जेक्ट अर्थात कर्म की प्रधानता दी जाती है। जो Passive Voice होती है ना उसमें ऑब्जेक्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि Ram is beaten by Mohan, Ram की पिटाई हुई मोहन के द्वारा, तो जो के द्वारा वाला है ना वो हमारा पैसिव में आता है। बाय, बाय जो है वो पैसिव में लगता है, वर्ब की जो है वो थर्ड फॉर्म लगती है। तो ये सब हम रूल्स देखेंगे। अब एक चीज़ जो ध्यान रखने वाली है कि जो Active Voice होती है ना उसमें बारह टेंस होते हैं, जबकि Passive Voice में केवल आठ टेंस होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट कि भाई किस किस का पैसिव नहीं बनता है। तो देखो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, ये टेंसेस मैं करवा चुकी हूँ, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous और फ्यूचर कॉन्टिन्यूस, इन चार टेंसेस का ना पैसिव नहीं होता। यानी कि जो परफेक्ट वाले हैं ना उन तीनों के तीनों का पैसिव नहीं बनता है। Present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous, इन तीनों का पैसिव नहीं बनता और फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस का भी पैसिव नहीं बनता है। अब रूल्स देख लेते हैं। Active से पैसिव बनाते समय present indefinite tense, present indefinite tense में जो पहला वाला टेंस होता है ना, I read a book, क्या है ये? प्रेजेंट पर इंडेफिनिट टेंस है। इसमें किन किन रूल्स का इस्तेमाल होता है? तो देखो सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना देते हैं और बाई लग जाता है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना देते हैं या सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना देते हैं, उल्टा कर देते हैं जो भी सेंटेंस होता है। वर्ब के पहले एक वर्ब टू बी आ जाता है, यानी कि देखो is am are was were be being का प्रयोग सब्जेक्ट और नंबर के वर्ब के अनुसार होता है। टू बी, टू बी आ जाता है। एग्जाम्पल देखेंगे तब अच्छे से समझ में आएगा। वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल होता है।
जैसे कि Active Voice था, ही सिंग्स अ सॉन्ग, वो गाना गाता है, तो ही क्या है, ही सब्जेक्ट है इसमें। सिंग जो है वर्ब है, वर्ब तो पता है ना, जैसे कि सिंग, सिट, ये सारी वर्ब होती हैं। और ऑब्जेक्ट क्या है, सॉन्ग है। जो सेंटेंस में सबसे इम्पोर्टेंट काम, जो कोई भी हम सेंटेंस बना रहे हैं उस सेंटेंस में जो काम को कर रहा होता है उसको हम लोग सब्जेक्ट कहते हैं। इसमें ही, ही जो इंसान है, जो व्यक्ति है, वो काम को कर रहा है, इसलिए वो सब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट मतलब जो काम हो रहा होता है, गाना गाया जा रहा है, है ना, सॉन्ग गाया जा रहा है, और गाया जा रहा है वो वर्ब होती है। तो ये हो गया सब्जेक्ट, ये होता है वर्ब, ये होता है ऑब्जेक्ट। तो एस वी ओ इस तरीके से बनता है। पैसिव में क्या होता है, ये जो ऑब्जेक्ट है ना, ये आगे आ जाता है, हेल्पिंग वर्ब लग जाती है। जैसे कि यहाँ पे सिंग्स था, हेल्पिंग वर्ब क्या लग गई, इज लग गई, और ही जो है वो हिम में चेंज हो गया। तो Active में ही था तो Passive Voice में ही का हिम हो जाता है, ठीक है, ही का हिम हो जाता है Active में। A song is sung by him, और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। हमेशा Passive Voice में वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ये हमें याद रखना है। पैसिव में वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ऑब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट आ जाएगा, मतलब सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट उलट जाएंगे। देखो ऑब्जेक्ट आगे आ गया और सब्जेक्ट पीछे चला गया। तो याद रखना है कि Active से Passive Voice में जब भी हम बदलते हैं तो Active Voice के ऑब्जेक्ट को Passive Voice के सब्जेक्ट बना देते हैं, उल्टा हो जाता है। टेबल है, ये टेबल आपको याद रखनी है। Active Voice में सब्जेक्ट के स्थान पर आए प्रोनाउन, तो जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर देखा था ना, ही का हिम हुआ है। आप ना कुछ चीज़ें नोट करेंगे, जैसे कि आप ये वाला सेंटेंस नोट करेंगे पूरा कि सब्जेक्ट कौन सा है, ऑब्जेक्ट कौन सा है, ये नोट करना है आप लोगों को। और ये वाला जो टेबल है ना, ये टेबल आप लोगों को नोट करनी है। This is very important, याद रखो बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये कि आई का जो है वो आई Active में अगर आप उसको पैसिव में बनाएंगे तो आई का हो जाएगा मी, वी का हो जाएगा अस। रटना है ये, याद करना अच्छे से बिल्कुल। आई हो जाएगा मी, वी हो जाएगा अस, यू का यू ही रहेगा, ही का हिम हो जाएगा, हमने देखा था ना, ही का हिम हो जाएगा, शी का हर हो जाएगा, दे का देम हो जाएगा। This is important, very very, मतलब आप लगा लो वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आई का हो जाएगा मी, वी का हो जाएगा अस, यू का हो जाएगा you he, he him she her they them. आई बच्चों बात समझ में बिल्कुल अच्छे से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं।
I write a letter, यानी कि मैं पत्र लिखता हूँ, आई राइट अ लेटर, तो लेटर आगे आ जाएगा, a letter is written by me. देखो राइट जो है उसकी थर्ड फॉर्म होती है write wrote written. Third form क्या होती है राइट की? राइट की हमारे थर्ड फॉर्म आती है रिटन, ठीक है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि भाई राइट की थर्ड फॉर्म क्या होती है। राइट की जो थर्ड फॉर्म होती है ना वो होती है रिटन, ठीक है। राइट की third form is written. I write a letter, तो letter is written by me. She cooks food, food is cooked by her, क्योंकि शी का हर हो जाता है, आई का मी हो जाता है, आई का मी हो जाता है, शी का हर हो जाता है। और कुक की जो थर्ड फॉर्म होती है, कुक की थर्ड फॉर्म होती है cooked. She cooks food, food is cooked by her. अब देखो, यदि वाक्य में समवन, एवरीवन, एनीवन का प्रयोग कर्ता के स्थान पर हुआ हो तो उसे Passive Voice में बनाते, बनाने में इसको हटा दिया जाता है। जैसे कि अगर समवन आ गया, someone helped me, sorry sorry sorry, देखो समवन हेल्प्ड मी, तो जब भी इस टाइप के सेंटेंस आते हैं ना कि समवन हेल्प्ड मी, तो हम इस तरीके से Passive Voice नहीं बनाएंगे कि I was helped by someone, ना, हम हटा ही देंगे इसको। समवन हेल्प्ड मी, तो I was helped, मेरी मदद की गई। ऐसे everyone satisfied him, he was satisfied, वो सेटिस्फाई हो गया, तो हिम का क्या होता है ही, और ही का हिम उल्टा हो जाता है। Nobody can lift this box, this box can not be lifted. The police arrested the, the thief, the thief was arrested. आप बाय पुलिस भी लिख देंगे तो कुछ गलत नहीं होगा, बट आप क्योंकि पैसिव का काम ही होता है सेंटेंस को छोटा बनाना। ये जो न्यूज़पेपर्स की रिपोर्टिंग्स होती है ना, ये सब चीज़ों में, इन सब में ना Passive Voice का इस्तेमाल होता है। तो पैसिव का काम ही होता है सेंटेंस को छोटा बनाना। तो police arrested the thief, the thief was arrested. अब पुलिस ही अरेस्ट करेगी और कौन करेगा। No one can see the wind, the wind can not be seen. तो नो वन, कोई भी नहीं देख सकता। अब wind can not be seen by no one, तो मतलब कोई देख ही नहीं पा रहा ना, तो नो वन की तो ज़रूरत है ही नहीं लगाने में। इन वाक्यों में एजेंट बाय का प्रयोग नहीं होता, तो कोई ज़रूरत नहीं होती है। The wind can not be seen, तो विंड देखी नहीं जा सकती। इस तरीके से हम लोग ये बना देते हैं। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में कुछ वाक्यों की बनावट इस प्रकार होती है। देखो ज़रा कैसे होती है। I am to help him, he is to be helped by me. क्या है? I am to help him. तो अब कुछ वाक्य जो है वो अलग तरीके से भी बनते हैं। हिम का हम लोग पैसिव में करके ही कर देते हैं। ही एम की जगह आता है इज, एम की जगह इज, टू, टू के आगे बी लगाते हैं आप Passive Voice में, टू बी, और हेल्प है जो कि हेल्पिंग वर्ब है तो इसके थर्ड फॉर्म लगेगी। He is to be helped by me, I का मी हो जाता है, तो उसकी मदद मेरे द्वारा की जाएगी। I can help him, he can be helped by me. I can help him, तो I can help him, तो he can be helped by me.
I must help him, he must be helped by me. I must help him तो फिर he must be helped by me. I का मी हो जाएगा, हिम की जगह यहाँ पर he, he must be helped by me. कुछ वर्ब्स के बाद Passive Voice में बाय का प्रयोग नहीं होता, उनमें बाय के बदले किसी दूसरे प्रीपोजिशन का इस्तेमाल होता है। जैसे कि ही सेटिस्फाइड एवरी वन, तो every one satisfied, every one was satisfied with him, तो बाय हिम नहीं, विद हिम, उसके साथ सब सेटिस्फाइड थे। ही नोज मी, वो मुझे जानता है। He is known to me, वो मेरे द्वारा जाना जाता है। इसकी ना कुछ सेंटेंसेस है जैसे कि नोज टू मी, मैं उसको जानता हूँ, मेरे द्वारा जाना जाता है, ये अजीब नहीं हो जाएगा बोलने में, मैं उसको जानता हूँ, ही I am known to him, या फिर वो मुझे जानता है, या वो मेरे द्वारा जाना जाता है, या मैं उसके द्वारा जाना जाता हूँ, ये नहीं होता है ना कभी भी। तो आप सोच लो कि he knows me, I am known to him. Her conduct shocked me, I was shocked at her conduct. तो इस तरीके से ये कुछ सेंटेंसेस बनेंगे। I am shocked at her conduct, ठीक है, तो ये वाली चीज़ यहाँ पर आ जाएगी। His reply surprised me, I was surprised at his reply. This book was greatly interested me, I have been greatly interested in this book. तो इसमें विद टू एट इनका प्रयोग हुआ है। ये देखिए थोड़े हायर लेवल वाले Passive Voices हैं, ठीक है, ये थोड़ा हायर लेवल पे आ जाते हैं। तो अब ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस वाला हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वाले वीडियो में हम लोगों ने जो है वो बिल्कुल इंडेफिनिट, प्रेजेंट इंडेफिनिट वाला देखा। अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.